Hello friends, Om Sai Ram. इसके पहले के वीडियो में हमने आपको गले का फंदा उठाना और गला बनाना बताया था। फिर आपसे ये भी कहा था हमने अगले वीडियो में आपको आस्तीन की पट्टी बनाना बताऊंगी। ये देखिए, एक हमने बना लिया है, एक पट्टी बन के तैयार हो गई। ये हमने dabal patti वाला बनाया है सुई से। तो इसके फंदे भी जैसे गले के फंदे उठे थे नॉर्मल, वैसे उठा लेंगे। फंदे उठा लेते हैं। हर सिलाई में उठा लेंगे फंदे और हमें आधे दूर सत्तर फंदे उठाने हैं, यानी पूरा जो है एक सौ चालीस फंदा उठेगा। जहाँ पे ये कंधा जोड़ा है यहाँ तक सत्तर फंदा होना चाहिए। ऐसा उठाइए फंदा। ये सुई से बनाई हूँ इसलिए इतना फंदा, अगर सुई से नहीं बनाना है आपको सादा वाला ही बनाना है तो उसमें साठ फंदा उठेगा। सुई से बनाने में थोड़े फंदे ज़्यादा रखने चाहिए। ये उठा लेती हूँ फंदा, ये देखिए ऐसे सारे फंदे उठा लिए हमने, यानी टोटल मिला के एक सौ चालीस फंदे हैं। अब जैसा कि हमने बॉर्डर बनाया है नीचे गले में और उस साइड, वैसे ही बॉर्डर बनाएंगे, एक सीधा और एक उल्टा। उनको पीछे करेंगे, बीन लेंगे। एक सीधा एक उल्टा बीनते हुए हम सात सिलाई बनाएंगे। जब हमारा बॉर्डर सात सिलाई का बन जाएगा, इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आगे हमें क्या करना है।
ये हमने इतनी सिलाई बीन लिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जितने भी फंदे हैं इस तरफ से सीधा हमको रखना है, इधर से उल्टा सुई से, ये सुई ले लीजिए, इससे उतारना है। अभी देखिए बताते हैं आपको। जितने भी इधर से आपको सीधे दिख रहे हैं फंदे, उसमें ये सुई ऐसे देखिए, ये उल्टा छोड़ दीजिए, इसको भी हमें बीनना है इसमें। ये इसको उतार दीजिए, ये उल्टा बीन लीजिए, उतार दीजिए। यानी हमें एक फंदा बीनना है और एक फंदा उतारना है। जो इधर से सीधा है इसको उतार लेना है, जो उधर से सीधा है वो हमें बीनना है। यानी उल्टा बीन लेंगे, सीधा ऐसे उतार देंगे। ऐसे सारे फंदों में करना है। कर लेते हैं। देखिए। ये देखिए, देखिए सारे जो उल्टी तरफ से जितने भी सीधे फंदे थे वो हमने दूसरे ऊन पे उतार लिया सुई की मदद से, और जितने भी उल्टे फंदे थे वो सब एक साथ बीन लिया। अब हमें क्या करना है, सीधी सिलाई में सारे फंदे सीधे, उल्टी सिलाई में सारे फंदे उल्टे, फिर सारे फंदे सीधे, यानी तीन सिलाई बीनना है, जैसे है वैसे ही। यानी सारे फंदों को हमको सीधा सीधा ही बीनना है, एक सीधा एक उल्टा नहीं बीनना है। बीन लेते हैं तीन सिलाई। इसके बाद आगे का बताती हूँ प्रोसेस क्या है।
देखिए हमने बना लिया, एक सिलाई में फंदे उठाए थे और तीन सिलाई और बना लिया, एक दो तीन। अब हमें क्या करना है, जो फंदे हमने ये उतारे हैं दूसरे ये ब्लैक वाले ऊन पे, ये सारे फंदे अब दूसरी सिलाई में उठाना है। तो इसको कैसे क्या करेंगे, हमको सिलाई की नोक इधर ही रखनी है क्योंकि इसकी इधर है, ऐसे हमको इधर से सिलाई करनी है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपके राइट हैंड के तरफ, दाहिनी हाथ की तरफ ही सिलाई रहे दोनों। तो चलिए इसको उठाते हैं, उतार लेते हैं, मतलब उठाना नहीं, उतार लेते हैं। तो आपको मैं बताती हूँ, इसको ऐसे करिए, देखिए। इसीलिए जो भी स्वेटर आप जो भी बनाएं आप उसमें डार्क कलर से फंदों को उतारें तो ये सिलाई पे उठाना बहुत आसान हो जाता है। सारे फंदों को ऐसे हम इस सिलाई पे उठा लेंगे। ये देखिए, ये आ गए इतने फंदे। ऐसे ये भी कर लेंगे। बहुत आराम से उठ जाता है। ये देखिए, ये सारे फंदे हमने इस पे उतार दिए। अब हमें अंदाज से उतना ऊन लेना है जिससे हमारा ये सिलाई हो जाए। तो एक आइडिया रहता है कि जितना भी वो है इसका तीन बार करके ले लीजिए और थोड़ा सा और।
अब ये हमको दोनों फंदों को हमें एक साथ सिलना है। तो देखिए सिलने का तरीका क्या है, इसको भी बड़े ध्यान से देखिएगा। और बॉर्डर की जैसा कि हमने आपको ये दिखाया था, ये बहुत बढ़िया बन के आता है, दोनों तरफ से लगता है कि डबल बॉर्डर है। ये देखिए दोनों सिलाई का ले लिया ये हमने, ये ऊन हमारा यहाँ है। तो सबसे पहले सुई को हम ऐसे डालेंगे, ऐसे नहीं, इधर से आराम आराम से ये डाल दिया। अब नीचे वाली सिलाई में जो फंदे हमारे हैं उसको इधर से देखिए, अभी इसको ऐसे रहने दीजिए। ऊपर वाली सिलाई में जब हम ये सुई डालेंगे तो इधर से, सॉरी, अब एक बार हमने इधर से डाला शुरू में, अब हम ऐसे ऊपर से डालेंगे, इसको भी लेंगे और इसको उतार दीजिए और इसको इधर से लेंगे, इट्स इस साइड से। तो एक बार ऊपर से लेंगे, एक बार नीचे से लेंगे। अब ये जो है ऐसे ले लीजिए इसको और इस तरह से दोनों, फिर ये ऊपर से लेंगे और इसको देखिए, इसको इधर से, अभी थोड़ा सा सिल जाए फिर आपको आ जाएगा समझ में। इसमें नीचे वाले में ये लिया ऊपर से, इसको लिया ऐसे, ये देखिए। अब ये हमारा है इस पे, इसमें ऐसे ऐसे डालिए सुई और इसको इस वाले फंदे को इधर से देखिए, इसको ऊपर से लेंगे ऐसे और ये ऐसे, ये लिया दोनों। फिर इसको ऊपर से लेंगे जिसमें हम ले चुके हैं और ये वाला फंदा इधर से, ये, ये फंदा ऊपर से, इस वाले को ऐसे, ये देखिए, ये इसको ऐसे थोड़ा सा बन गया, अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इधर से और ऐसे, बस। बहुत ही प्यारा लगता है ये बॉर्डर बनके, बिल्कुल बिनाई की तरह ही आ जाता है। जैसे हम सिलाई से बीनते हैं वैसे ऐसे सिलाई करते हैं कि ये लगता है कि बीना ही है। देखिए ऐसे हम सारे सिलते जाएंगे और बॉर्डर मेरा बनके तैयार हो जाएगा। देखिए सारे फंदे हमने बंद कर दिए, इसको यहाँ पे टाका लगा दिया और एक तब प्यारा सा बॉर्डर बन के आया है। ये देखने में लगता है कि दोनों तरफ से हम डबल बीने हैं, लेकिन हम बस तीन चार सिलाई ही बीनते हैं। देखिए तो आपको ये बॉर्डर कैसा लगा, मेरे बताने का तरीका कैसा लगा, कहीं भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप मैसेज में कमेंट बॉक्स में डालकर पूछ सकती हैं, मैं बता दूँगी। और, और भी आपको कुछ सीखना हो तो बताइए, वो भी बताने की पूरी कोशिश करूँगी। Thank you, thank you for watching my video, thank you.